जब से मैंने paneer dumpling बनाना सीखा है, मेरी पूरी दुनिया बदल गई है। तो आज मैं paneer dumpling बना रही हूँ। तो मैं अपना पनीर काटती हूँ और उसको अपने हाथों से तोड़ती हूँ। उसके अंदर मैं नमक, मिर्च, हल्दी और अपना डैड स्पेशल स्पाइस मिक्स डालती हूँ। फिर मैं अपना पूरा पनीर का मिक्सचर को अपने हाथों से मिलाती हूँ। अगर आपको हाथों से नहीं मिलाना, आप चम्मच से मिला सकते हो। फिर मैंने दुकान से dumpling रैपर्स खरीदे, एक छोटी सी शीट ली और अपने हाथों पे डाला। पनीर अंदर डाला और थोड़ा सा पानी लेके फिर प्लीट बनाए। जब dumpling रैपर पे पानी डालते हो सब कुछ साथ जुड़ जाता है। फिर जब मेरे सारे dumpling बन गए थे, मैंने एक गोल सा तवा लिया और उसके अंदर सारे dumpling को अच्छे ढंग से सजा दिया। थोड़ा सा पानी डाला और फिर ढक्कन से ढक दिया ताकि स्टीम हो जाए। फिर मैंने मुट्ठी भर लेके काजू लिए, एक चम्मच टमाटर पेस्ट का, हल्दी, नमक, दैट स्पेशल स्पाइस मिक्स और हमारी ग्रेवी बन गई। इतने में हमारे dumpling भी बन गए और मैंने नीचे से थोड़ा सा तेल डाल के फ्राई करा ताकि क्रिस्पी बने। पूरा का पूरा मुंह में डाल दिया। And hands down, these are the best dumplings I've had in my life.